स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल career Consulties में, जहां हम देते हैं जानकारी आपको करियर और एम्प्लॉयमेंट से जुड़ी। तो देखो, अगर तुम microfinance company में काम कर रहे हो या फिर microfinance company की जॉब देख रहे हो तो डेफिनेटली तुमने इस company का नाम तो ज़रूर सुना होगा। जी हाँ, इंडिया's लार्जेस्ट माइक्रो फाइनेंसिंग, जो कि पिछले 20 सालों से माइक्रो फाइनेंसिंग इंडस्ट्री में लीड कर रही है। 2800 से ज़्यादा ब्रांचेस हैं और 32,000 करोड़ का पोर्टफोलियो है। तो जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Bharat Financial Inclusion की। और इस वीडियो में रिव्यू करेंगे Bharat Financial Inclusion की करंट अपॉर्चुनिटीज़ को, समझेंगे company का क्या है कल्चर, क्या एम्प्लॉय बेनिफिट्स होते हैं, क्या salary मिलती है, क्या career opportunities बन सकती है, क्या प्रोफाइल रहेगा company के कल्चर, और साथ ही बात होगी company की ओवरऑल रेटिंग के बारे में। बताएंगे आपको कि क्या आपको Bharat Financial Inclusion में अच्छा करियर मिल सकता है या आपको Bharat Financial Inclusion से दूर ही रहना चाहिए। वेल, इस company का रिव्यू इसलिए भी खास है क्योंकि ये आपको microfinance से फाइनेंस की तरफ और फाइनेंस से बैंकिंग की तरफ बढ़ने का मौका देती है। जी हाँ, अगर आप microfinance से स्विच करना चाहते हैं फाइनेंस सेक्टर की तरफ और फाइनेंस से धीरे धीरे बैंकिंग की तरफ, तो ये आपके करियर के लिए एक माइलस्टोन हो सकता है, क्योंकि IndusInd bank की fully owned subsidy है, यानी कि कम्प्लीटली IndusInd bank की एक्वायर की हुई ये company है, जो कि अपनी सर्विसेज में saving account, current account, recurring account और फिक्स्ड डिपॉजिट जैसे दूसरे अकाउंट्स की भी सर्विसेज देती है। 1997 में स्टार्ट हुई Bharat Financial Inclusion, जो कि आगे चल के 2019 में IndusInd bank द्वारा एक्वायर कर ली गई। करंटली इसकी 2800 देश भर में ब्रांचेस हैं, 72 से ज़्यादा रीजनल ऑफिसेस हैं और 31,400 से ज़्यादा स्टाफ इसके साथ काम करते हैं। 32,000 करोड़ का पोर्टफोलियो है और इसके वाइस प्रेसिडेंट है J Sridharan. Bharat Financial Inclusion जो कि पिछले 20 सालों से microfinance इंडस्ट्री में लीड कर रही है, देश की number 1 company है। ये बेसिकली microfinance में डील करती है, लेकिन धीरे धीरे इसके प्रोडक्ट स्विच कर रहे हैं दूसरी तरफ। जी हाँ, टू व्हीलर का लोन स्टार्ट किया है, साथ ही भारत मनी के नाम से एक सर्विसेज दी जाती है जिसमें basically cash deposit, cash withdrawal, यानी कि सुविधा केंद्र या सर्विस सेंटर सुना होगा। इसी तरह से इंडस इंड के सर्विस सेंटर्स बनाती है company और वहाँ पर ये सारी सुविधाएं जैसे कि bill payment, NEFT, cash withdrawal, cash deposit, इस तरह की सर्विसेज दी जाती है भारत मनी के नाम से। इसके अलावा company के पास भारत सुपर शॉप नाम की भी एक, एक सर्विस है जिसमें वो रिटेलर्स को लोन करते हैं, यानी कि सभी तरह के किराना स्टोर्स, शू स्टोर्स, रेस्टोरेंट, ढाबा और जो भी दूसरे बिजनेसेस होते हैं उन सभी को लोन प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा Bharat Financial Inclusion IndusInd के लिए भी काम करती है, जिसमें वो सेविंग्स के प्रोडक्ट देती है, यानी कि current account, fixed deposit account, recurring deposit account और सेविंग अकाउंट जैसी सर्विसेज को भी Bharat Financial Inclusion ही कंप्लीट करती है। टू व्हीलर लोन्स और इंडिविजुअल लोन्स भी हैं। तो काफ़ी सारे मिक्स प्रोडक्ट्स हैं company के पास जो आपको microfinance से बैंकिंग का एक्सपोजर दिलाते हैं। Company में स्टाफ हायरार्की की अगर बात करें तो सबसे पहले होता है फील्ड Assistant Trainee, उसके बाद Loan Officer, उसके बाद ब्रांच क्रेडिट मैनेजर, उसके बाद ब्रांच मैनेजर, फिर उसके ऊपर होता है एरिया मैनेजर या यूनिट मैनेजर। इसके अलावा संगम मैनेजर और रीजनल मैनेजर जैसी भी पोस्ट्स होती हैं। रिसेंटली Company ने 200 ट्रेनीज यानी कि फील्ड ट्रेनीज की वैकेंसीज निकाली थी। इसके अलावा Loan Officers की भी वैकेंसी आई हुई थी। दोनों ही वैकेंसीज के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले बात होगी फील्ड ट्रेनीज की। फील्ड ट्रेनीज की बेसिकली जो salary जो थी वो लमसम ग्यारह हज़ार प्लस फ्यूल प्लस इंसेंटिव और हेल्थ इंश्योरेंस, पीएफ और ईएसआई है। इसके अलावा अगर Loan Officer की स्टार्टिंग salary की बात करें तो ये बारह हज़ार पाँच सौ से शुरू होती है। इसके अलावा आपको incentive, fuel, accident insurance, medical insurance, PF और ईएसआई की भी फैसिलिटी मिलती है। तो अब क्वेश्चन आता है कि वैकेंसीज़ को कहाँ देखें। हो सकता है ये वीडियो आप वैकेंसीज़ निकलने के बाद देख रहे हो, तो डेफिनेटली आप वैकेंसीज़ को कई जगह पर ढूंढ सकते हैं। तो सबसे पहले ऑप्शन है कि Company की वेबसाइट्स पर जाइए। Bharat Financial Inclusion की अपनी खुद की वेबसाइट्स है जहां पर आपको करियर सेक्शन में करंट अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा जो उनके रीजनल एचआर होते हैं वो बेसिकली रीजनल लेवल पर ही अपनी हायरिंग्स करते हैं, जिसको आप फेसबुक पर भी देख सकते हैं। जी हाँ, हर एक रीजनल एचआर फेसबुक, लिंक्डइन पर अपनी वैकेंसीज़ को रेगुलरली पोस्ट करते हैं। तो आप फेसबुक पर जाकर वहाँ सर्च ऑप्शन में लिखिए Bharat Financial Inclusion और आप डेफिनेटली Bharat Financial Inclusion से रिलेटेड जितने भी पिछले दो महीने में पोस्ट किए गए हैं उन सभी को देख पाएंगे। भले ही पोस्ट एक्सपायर ही क्यों ना हो गई हो, वहाँ पर आपको एचआर का नंबर या व्हाट्सअप या ईमेल कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा। इसका इस्तेमाल करके आप अपना रिज्यूम एचआर तक पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो के एंड में भी कुछ आपको वैकेंसीज के पोस्टर दिखाई दे जाएंगे। तो जैसे कि salary और salary benefits को आप जान चुके हैं, तो अब बात करते हैं Company की ओवरऑल रेटिंग के बारे में। समझते हैं कि क्या आपको Bharat Financial Inclusion ज्वाइन करनी चाहिए कि नहीं। तो बेसिकली किसी भी Company का एम्प्लॉय पॉइंट ऑफ व्यू से एनालिसिस जो होता है वो में से चार पार्टों में होता है। सबसे पहला होता है कल्चर, Company का कल्चर, दूसरा होता है अप्रेजल और प्रमोशंस, तीसरा है वर्क सेटिस्फेक्शन और चौथा है work life balance. तो दोस्तों इस कंपैरिजन को करने के लिए हमने बेसिकली तीन कंपनीज़ को चुना। जी हाँ, Bharat Financial Inclusion के साथ हमने दो और कंपनीज़ को लिया। जी हाँ, जो सबसे टॉप पर यानी कि एम्प्लॉय पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे बेस्ट Company मानी जाती है वो है स्वतंत्र microfinance. जी हाँ, तो स्वतंत्र को हमने रखा और साथ ही एक ऐसी ग्रोइंग Company को भी रखा जो करेंटली मार्केट में सस्टेन करने की कोशिश कर रही है या अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है और तेज़ी से आगे बढ़ रही है। तो ऐसी Company थी सत्या। तो हमने इन तीनों के बीच में कंपैरेटिव स्टेटमेंट लिया। तो जब हम ओवरऑल रेटिंग देखते हैं Company का, तो स्वतंत्र का रेटिंग है four five out of four point three, जबकि Bharat Financial Inclusion का रेटिंग रहता है फोर पॉइंट टू। ये रेटिंग रेटिंग स्वतंत्र से 0.1 परसेंट कम है, यानी कि company अपनी इंडस्ट्री में एम्प्लॉय पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट पोजीशन पर नहीं है, लेकिन इसका डिटेल एनालिसिस भी करने की ज़रूरत है। वेल कंपनी कल्चर की बात करें तो कंपनी कल्चर में स्वतंत्र को मिलते हैं 4.3 स्टार्स, जबकि bharat financial को मिलते हैं केवल 4 स्टार। उन्होंने ये कंप्लेन की कि कंपनी में कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर पॉलिटिक्स काफ़ी होती है, लोगों को प्रमोशन के लिए काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स करने पड़ते हैं और, और समटाइम्स एम्प्लॉय के बीच में बाइस्ड डिसीजंस भी हो जाते हैं प्रमोशन एंड अप्रेजल। हालांकि इसी चीज़ को अगर सत्या में देखें तो वहाँ 3.6 यानी कि काफ़ी डाउन चला जाता है। वर्क सेटिस्फैक्शन की बात करें तो लोगों में वर्क सेटिस्फैक्शन 0.2% कम रहा स्वतंत्र के मुकाबले, यानी कि लोग स्वतंत्र में काम करते हुए ज़्यादा सेटिस्फाई हैं bharat financial inclusion के कंपैरिजन में। तो बड़ा कंपनी होने के बाद भी ये लोगों के वर्क में सेटिस्फेक्शन नहीं लेके आ पा रही। हालांकि काफ़ी सारे, अ, डिफरेंट लोन प्रोडक्ट्स हैं और काफ़ी बड़ा कंपनी का बिजनेस है, different type of product line है, फिर भी लोगों के बीच में वर्क को लेकर के सेटिस्फेक्शन नहीं है, जो कि अपने आप में एक कही जा सकती है। मतलब आती है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वो है work life balance. जी हाँ, अपनी जॉब के साथ अपनी पर्सनल लाइफ को कितना बैलेंस कर पाते हैं, क्या आपको टाइमली छुट्टी मिलती है, आप अपनी जॉब से हैप्पी हैं कि नहीं, यही रेटिंग बताता है। तो work life balance की अगर बात करें तो स्वतंत्र का work life balance stand करता है 4.1 स्टार पर, जबकि इनका work life balance stand करता है 3.8 स्टार पर, जो कि अपने आप में 0.3% कम है। जी हाँ, और इसको हम काफ़ी कम कहेंगे क्योंकि बीइंग अ लार्ज ऑर्गेनाइजेशन आप अगर इस पॉइंट को मीट आउट नहीं कर पा रहे तो आप 20 ईयर्स से मार्केट में बने होने के बाद भी इस चीज़ पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। अब work life balance के बारे में जो एम्प्लॉयों की कंप्लेन को हमने देखा तो हमने देखा ambition box, ambition box dot com पर लोग यही कंप्लेन कर रहे हैं कि कंपनी के वर्किंग आवर्स बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ आपको जनरली 12 से 14 घंटे तक काम करना पड़ता है। कंपनी का जो दिन शुरू होता है यानी कि कलेक्शन का जो टाइम शुरू होता है वो सुबह 7:30 बजे से शुरू होता है और ये टाइम आगे 8, 9, 10 बजे तक भी एक्सटेंड हो सकता है जब तक कि आपका काम कंप्लीट नहीं होता। कुछ लोगों ने ये भी कंप्लेन की कि यहाँ पर संडे को कॉन कॉल्स और दूसरे इंस्ट्रक्शन वर्क में भी एम्प्लॉय को लगा दिया जाता है। तो रेटिंग एनालिसिस करने के बाद ये कहा जा सकता है कि ये कंपनी बड़ी ज़रूर है और काफ़ी लंबे समय से स्टैंड कर रही है, बट फिर भी जो बेंचमार्क स्वतंत्र ने सेट किया है उसको ये बीट नहीं कर पाती है। वेल, कंपनी का एक पॉइंट जो सबसे ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया ओवरऑल प्रेजेंटेशंस के दौरान वो ये था कि कंपनी काफ़ी अच्छा पैसा खर्च करती है ट्रेनिंग पर, यानी कि ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ काफ़ी अच्छी हैं, तो इस चीज़ को अप्रिशिएट करना भी बनता है। तो ये था review overall Bharat financial inclusion का। अगर आपके अभी भी मन में कोई हो क्वेश्चंस तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। इसके अलावा अगर आप किसी कंपनी का रिव्यू जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में वो भी बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को एक लाइक they दें। तब तक के लिए thank you so much.